Hello everyone, Pathak's Adda पे एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास और आज हम कंटिन्यू करेंगे पिछले ही टेस्ट सीरीज़ को, जिसमें मैंने 75 क्वेश्चंस का डिस्कशन किया था। आज उसके नेक्स्ट पार्ट को डिस्कस किया जाएगा, जिसमें ज्योग्राफी के क्वेश्चंस और करंट अफेयर के 25 क्वेश्चंस और बिहार स्पेशल के लगभग 30 क्वेश्चंस, साथ में मैथ्स को डिस्कस किया जाएगा। तो चलिए पहले क्वेश्चंस को कंटिन्यू करते हैं। आज का छिहत्तरवां प्रश्न है, बायोटेक्नोलॉजी पार्क अवस्थित है। ऑप्शन है हमारे पास लखनऊ में, रांची में, पटना में, भोपाल में। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। इस प्रश्न का सही जवाब होगा बायोटेक्नोलॉजी पार्क लखनऊ के अंदर अवस्थित है। और यहाँ पे यूपी की बात आई है तो यूपी जो कि लखनऊ उसका कैपिटल है और यूपी के गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। और ये एक पार्क आता है आपको रांची के अंदर, कौन सा पार्क है तो ये है आपको बिरसा मुंडा पार्क। बिरसा मुंडा पार्क। पटना के अंदर है आपको संजय गांधी बायोलॉजिकल पार्क। आगे अगले क्वेश्चन को देखेंगे। ग्रीन मफलर संबंधित है। ऑप्शन है हमारे पास मृदा प्रदूषण से, वायु प्रदूषण से, ध्वनि प्रदूषण से, जल प्रदूषण से, उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा, ग्रीन मफलर एक योजना है जिसके तहत क्या हो जाएगा कि चार से छः रोज़ में प्लांट्स को लगाए जाएंगे ताकि नॉइज़ पॉल्यूशन कम हो सके। तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर थर्ड सही जवाब है। ध्वनि प्रदूषण को कम करने के लिए ग्रीन मफलर एक प्लान लाया गया है और जिसमें अशोक और नीम के पौधों को प्लांट किया जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, निचली गंगा नहर का उद्गम स्थल कहाँ पर है? ऑप्शन है हमारे पास हरिद्वार में, नरौरा में, बरेली में, कानपुर में, उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो निचली गंगा नहर जो कि नरौरा उसका उद्गम स्थल है, तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर दो। और ये नरौरा कहाँ पे अवस्थित है? तो ये है आपको बुलंदशहर जो कि उत्तर प्रदेश के अंदर है और यहाँ पे एक एटॉमिक न्यूक्लियर पावर प्लांट भी अवस्थित है नरो नरौरा के अंदर। और 1872 में ये इसका स्टार्टअप हुआ था और 1878 में ये कंप्लीट हो गया। इस, इस फिर इसकी जो टोटल लंबाई है अठासी सौ किलोमीटर है और इसके दो शाखाएं हैं जिसमें कानपुर शाखा और इटावा शाखा है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस एक राज्य में सुईल नदी होगा, ये सुईल नदी नदी परियोजना स्थित है? ऑप्शन है हमारे पास उत्तराखंड, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर होगा, ये एक लघु पनबिजली परियोजना है और ये हिमाचल प्रदेश राज्य के अंदर है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर फोर और ये हिमाचल प्रदेश के चंबा चंबा डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। और ये किस नदी की परियोजना है? तो ये आपको रावी नदी की परियोजना है। इससे टोटल कितना बिजली उत्पन्न होगा? तो पाँच मेगावाट बिजली इसके अंदर उत्पन्न होगा। इसके दो दो प्रोजेक्ट हैं, ढाई ढाई मेगावाट के बिजली ये उत्पन्न करेगा। हिमाचल प्रदेश के अंदर टोटल बारह जिला हैं और यहाँ पे लोकसभा की जो सीट है वो चार है और राज्यसभा की सीट तीन है। यहाँ के लेजिस्लेटिव असेंबली मतलब विधानसभा के अंदर जो सीट की संख्या है वो साठ है। और हिमाचल प्रदेश के अंदर रिसेंटली में जो जीआई टैग मिले हैं उसमें आपको कांगड़ा की पेंटिंग है और आपको कुल्लू का शॉल है, फिर आपको एक चंबा का रुमाल है। ये सारे के सारे हिमाचल के अंदर के प्रोडक्ट हैं जिसको जीआई टैग मिला है और जीआई टैग का जो ऑफिस है वो चेन्नई के अंदर है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, पुनर्भरण योग्य भौम जल संसाधन में सबसे संपन्न राज्य है। ऑप्शन है हमारे पास आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो पुनर्भरण योग्य भौम जल संसाधन में सबसे प्रथम स्थान पर जो है आपको उत्तर प्रदेश है। ऑप्शन नंबर तीन इसके सही जवाब हैं। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, कल्याण सोना एक किस्म है चावल की, मक्का की, गेहूँ की, ज्वार की। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो कल्याण सोना हो या सोनालिका या आर आर ट्वेंटी वन, ये सारे के सारे गेहूँ की किस्में हैं। किसकी किस्में हैं? गेहूँ की। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर थ्री। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, शक्कर नगर चीनी का एक प्रमुख उत्पादक केंद्र है। ऑप्शन है हमारे पास हरियाणा, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा आंध्र प्रदेश वैसे इसके ऑप्शंस में होंगे तो ये सही होगा, बट आंध्र प्रदेश का अब डिवीज़न हो गया तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा तेलंगाना, क्योंकि आंध्र प्रदेश से टूट के ये राज्य बना था। और तेलंगाना के अंदर ही शक्कर नगर है जो कि एशिया का सबसे बड़ा शुगर फैक्ट्री है। और इस उस फैक्ट्री का क्या नाम है? निज़ाम शुगर फैक्ट्री इसका पुराना नाम हुआ करता था। तो सबसे बड़ा चीनी का जो उत्पादक देश है वो कौन सा है? तो वो आपको ब्राज़ील है। Sugar bowl of the world किसको बोलते हैं, मतलब चीनी का कटोरा किस देश को बोलेंगे? तो उसका जो राइट आंसर होगा क्यूबा। क्यूबा का कैपिटल कहाँ पे है? तो क्यूबा का कैपिटल हवाना है और यहाँ के करेंसी को पेसो बोलते हैं। नेक्स्ट आता है शुगर बॉल ऑफ इंडिया कौन है, कौन सा राज्य है? तो ये उत्तर प्रदेश को शुगर बॉल ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। और वर्ल्ड लेवल पे भारत के अंदर चीनी सेकेंड सबसे लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है इंडिया, ठीक है। और प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा किस स्टेट के अंदर होता है चीनी का? तो उसका जो सही जवाब होगा तमिलनाडु। ये क्वेश्चन हो गए। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, मसालों का बगान कहा जाने वाला राज्य है? कर्नाटक, केरल, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा केरल को सिटी ऑफ स्पाइसेस के नाम से भी जाना जाता है, केरल को मसालों का बगान। और इसका जो अब केरल की बात आई है तो केरल से रिलेटेड कुछ स्टेटिक फैक्ट्स को देखेंगे। केरल के अंदर एक डांस फेमस है, उसको क्या कहते हैं? कथकली डांस। केरल केरल के अंदर पेरियार नदी भी है और वहाँ के सीएम कौन है? पिनाराई विजयन। गवर्नर कौन है वहाँ के? आरिफ मोहम्मद खान। फिर केरल के अंदर जो लोकसभा की टोटल सीट है बीस है, राज्यसभा की टोटल सीट नाइन है और लेजिस्लेटिव असेंबली मतलब विधानसभा के अंदर 140 सीट्स है। तो ये क्लियर हो गया। अन्नामुडी चोला नेशनल पार्क केरला के अंदर ही अवस्थित है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, मक्के की खेती की जा सकती है? ऑप्शन है हमारे पास खरीफ के मौसम में, फिर आता है आपको रबी के मौसम में, फिर आता है जायद के मौसम में, चौथा वर्षा भर, पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, राजस्थान की नाथरा की पाल क्षेत्र कौन सा खनिज पाया जाता है उस क्षेत्र में? ऑप्शन है हमारे पास लौह अयस्क, तांबा, सीसा व जस्ता, मैंगनीज। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो तांबा तो आपको खेतरी राजस्थान का एक जगह है, वहाँ पे पाया जाता है। और ये लौह अयस्क कहाँ पे पाया जाता है? तो नाथुरा की पाल वाले क्षेत्र में। लौह के कितने टोटल अपर रूप हैं? तो इसका तो एक हो गया आपको हेमाटाइट जो कि मेन है। फिर आप तो आता है मैग्नेटाइट जिसके अंदर सबसे ज़्यादा अमाउंट में नेचुरली अकरिंग जितने भी एलिमेंट है उसके अंदर सबसे ज़्यादा मैग्नेटिक प्रॉपर्टी इसी मैग्नेटाइट के अंदर पाया जाता है। तो ये प्रश्न का जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर वन का। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विश्रामपुर किसके खनन के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन से हमारे पास ताम्र अयस्क, लौह अयस्क, कोयला, मैंगनीज। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा विश्रामपुर जो कि छत्तीसगढ़ के अंदर है और ये कोयला के लिए मशहूर है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसके सही जवाब होंगे। अगला क्वेश्चन है, उद्यान एवं वानिकी विश्वविद्यालय स्थित है। ऑप्शन से हमारे पास कोयम्बटूर, फिर आता है सोनल में, फिर आता है पालपुर में, चौथा ऑप्शन पंतनगर, पांचवा ऑप्शन उपर्युक्त में से कोई नहीं और एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा उद्यान एवं वानिकी विश्वविद्यालय सोलान, सोलान जो कि हिमाचल प्रदेश के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना का संबंध किसके विकास से है? ऑप्शन है हमारे पास राजमार्ग, फिर आता है बंदरगाह, फिर आता है विद्युत श्रृंखला, पर्यटन चक्र, उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा राजमार्ग से चतुर्भुज परियोजना जुड़ा हुआ है और ये उन्नीस सौ पंचानवे में अटल जी के द्वारा कहा गया था कि इंडिया के अंदर जितने भी महानगर हैं उनको चार से छः लेन के बीच में जोड़ा जाएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर वन। अगले क्वेश्चन को देखेंगे, कोंकण रेल मार्ग नहीं जोड़ता है। ऑप्शन वन है बेलगाम को, फिर आता है मंडगांव को, फिर आता है रत्नागिरी, चौथा ऑप्शन है उडुपी, पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा बेलगाम। कोंकण रेलवे का जो हेडक्वार्टर है वो महाराष्ट्र के बेलापुर के अंदर है, नवी मुंबई के अंदर ये आता है। और इंडिया के अंदर एक ऐसा राज्य है जिसके अंदर रेलवे अभी तक नहीं पहुंचा है, और वो कौन सा राज्य है? तो वो राज्य है आपको मेघालय, जिसकी कैपिटल है शिलोंग। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है। ऑप्शन है हमारे पास विशाखापट्टनम, फिर आता है मुंबई, फिर आता है तुतीकोरिन, चौथा ऑप्शन है कांडला, पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब जो होगा मुंबई होगा, ऑप्शन नंबर दो। और मुंबई जो ये बंदरगाह है वो आपको नेचुरल है, प्राकृतिक रूप से उत्पन्न हुआ है। चेन्नई के अंदर जो है वो नेचुरल नहीं है, आर्टिफिशियल बंदरगाह है। ट्यूटीकॉर्न भी नेचुरल नहीं है और कोचिन वाला नेचुरल है, जो कि पेरियार नदी के अंदर फ्लड आया था उसके बाद ये बना था। तो अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है हमारा, द हिमालयन माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट निम्नलिखित स्थानों में कहाँ स्थित है? वह है ऑप्शन है हमारे पास उत्तर कोसी, काशी सॉरी, फिर है देहरादून, दार्जिलिंग, शिलोंग, पांचवा ऑप्शन उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो द हिमालयन माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट ये वेस्ट बंगाल के अंदर एक शहर है दार्जिलिंग, वहाँ पे अवस्थित है। ठीक है, वहाँ के एक चाय को, दार्जिलिंग टी को जीआई टैग भी मिला हुआ है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जर्मनी में अवस्थित है? ऑप्शन है हमारे पास black phosphate, Atlas, Pyrenees, Apennines, फिर पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा option number one, Black Forest Germany में अंदर है। और वहीं पे नेक्स्ट ऑप्शन जो है एटलस, एटलस माउंटेन सीरीज कहाँ पे अवस्थित है? तो ये आपको नॉर्थ वेस्ट अफ्रीका के अंदर अवस्थित है, जिसका एग्जाम्पल होगा उस कंट्री का मोरक्को, फिर आपको आएगा अल्जीरिया, फिर आएगा ट्यूनीसिया। ये सारे के सारे वहाँ के ऑप्शंस हो गए। इस कंट्री में एटलस माउंटेन पाया जाता है। वहीं पे पेरिनीज माउंटेन का जो ये सीरीज़ किस एरिया में होता है, तो ये यूरोप के अंदर है, जिसमें कंट्री आ जाएगा आपको स्पेन, फ्रांस और एंडोरा। तो अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी देश और राजधानी सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन फर्स्ट है चीन, जिसका कैपिटल बीजिंग है, सही जवाब है। फिर आपको आता है जापान का जो कैपिटल है उसका क्या नाम है, तो जापान के कैपिटल का नाम टोक्यो है, टोक्यो। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा टोक्यो, ऑप्शन नंबर दो सही है। ऑस्ट्रिया का कैपिटल वियना है, थाईलैंड का कैपिटल बैंकॉक है और जापान के जो पीएम है अभी रिसेंटली अपॉइंटमेंट हुआ है उनका नाम है फ्यूमियो किशिदा।
ठीक है, अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला क्वेश्चन आता है, सूर्योदय का देश नाम से जाना जाता है। ऑप्शन है हमारे पास नॉर्वे, फिर जापान, ब्रिटेन, फिनलैंड। फिनलैंड की कैपिटल कहाँ पे है? हेलसिंकी। तो इसका जो सही जवाब होगा जापान, जिसको सूर्योदय का देश भी कहा जाता है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अब मैथ्स आ गया तो उसको भी देख लेते हैं। क्वेश्चन है, 25 सेंटीमीटर का एक स्याही का धब्बा चार प्रतिशत प्रति सेकेंड की दर से बढ़ता है तो दो सेकेंड के बाद कितना बड़ा हो जाएगा? तो देखिए चार प्रतिशत इस एक सेकेंड में बढ़ेगा और चार प्रतिशत दूसरे सेकेंड में भी बढ़ेगा, तो इसका जो हो जाएगा आपको टोटल परसेंटेज इंक्रीज क्या हो जाएगा, चार परसेंट प्लस चार परसेंट प्लस चार इंटू चार अपॉन हंड्रेड, तो ये हो जाएगा आपको आठ पॉइंट सोलह परसेंट का इंक्रीज होगा किस पे, पच्चीस के अंदर। तो पच्चीस का आठ पॉइंट सोलह बट्टा हंड्रेड करेंगे तो ये वैल्यू कितना हो जाएगा आपको, ये टोटल वैल्यू इसमें इंक्रीज होगा आपको two point zero four percent का। तो पच्चीस में दो पॉइंट जीरो चार जोड़ देंगे, पच्चीस प्लस दो पॉइंट जीरो चार, तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा सत्ताईस पॉइंट जीरो चार C M square, option number one सही जवाब है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। पानी की एक टंकी के तल में दो छेद ए तथा बी है, केवल ए छेद खोलने पर भरी टंकी तीस मिनट में खाली हो जाती है तथा केवल बी छेद होगा, बी छेद खोलने पर बीस मिनट में हो जाती है। तो ए को खोलेंगे तो वो तीस मिनट में, बी को खोलेंगे तो वो बीस मिनट में, इस दोनों का एलसीएम करेंगे साठ हो जाएगा। एक मिनट में कितना यूनिट निकलेगा पानी, तो दो, इसका एक मिनट में कितना, तीन। अब क्या कहता है, यदि दस मिनट तक दोनों छेद खोलकर छेद बी को बंद कर दिया जाएगा, दस मिनट तक दोनों को कंटिन्यू रखेंगे तो दो तीन पाँच हो गया, और इसको दस मिनट तक करेंगे तो ये पचास हो जाएगा, प्लस रिमेनिंग क्या हो गया, दस हो गया, दस, और उसमें क्या कहता है बी को बंद कर देंगे तो ये बंद हो जाएगा, फिर दो यूनिट ही होगा तो ये क्या हो जाएगा पाँच। तो दस मिनट और पाँच मिनट टोटल कितना ऐड हो जाएगा, दस प्लस पाँच, तो पंद्रह मिनट इसका सही जवाब होगा। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, यदि माना एफ आर आर परिभाषित होता है f x is equal to x square minus three x plus two से, तब f into f into f five का मान क्या होगा। जब इसको सॉल्व करेंगे तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा option number third. Next question को देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, यदि एन का स्क्वायर है C three ratio N C two बराबर बारह इस टू एक है तो एन का मान पूछ रहा है। जब इस सवाल को सॉल्व करेंगे तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन आता है, यदि कोई व्यक्ति आयताकार क्षेत्र में जिसका परिमाप 6 किलोमीटर है चल रहा है, या यदि आयत का क्षेत्रफल दो वर्ग किलोमीटर है, तो सबसे पहले जो आयत का परिमाप होता है, आयत का परिमाप वो क्या होता है, P into P is equal to, sorry रुक जाइए, आयत का परिमाप होता है P is equal to two into L plus breadth. तो इसका जो वैल्यू क्या हो जाएगा, तो दो और ये लेंथ इंटू ब्रेथ है, तो परिमाप तो दे रखा है छः और दो दे रखा है length into length plus length plus breadth, तो लेंथ प्लस विड्थ क्या हो जाएगा, ब्रेथ क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। अब एरिया पूछ रहा है तो आयत का क्षेत्रफल कितना होता है, विड्थ इंटू लेंथ होता है, तो इसका क्षेत्रफल कितना दे रखा है, दो दे रखा है, तो दो कब होगा, या तो दो इंटू एक होगा या एक इंटू दो होगा। और यहाँ पे परिमाप क्या दे रखा है, length plus breadth is equal to three, तो या तो दो प्लस एक होगा या एक प्लस दो हो जाएगा। तो इस प्रश्न में क्या पूछ रहा है कि दोनों के बीच में अंतर क्या होगा, तो दो माइनस एक करेंगे तो इसका आंसर एक किलोमीटर, ऑप्शन बी सही जवाब होगा। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, एक बगीचे में सेब के पेड़ों की संख्या का आम की पेड़ों की संख्या से क्रमशः अनुपात पाँच बट्टा छः है। तो सबसे पहले क्या है, एप्पल है, फिर मैंगो है, और दोनों का जो रेशियो है फाइव अपॉन सिक्स दे रखा है। फिर क्या कहता है, यदि पेड़ों की कुल संख्या 121 है तो इस दोनों को जब हम ऐड करते हैं तो ये 11 हो जाता है और इस 11 का वैल्यू 121 है, तो एक यूनिट का जब हम निकालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, 11। अब इसमें मुझे पूछ क्या रहा है, तो बगीचे में सेब के कितने पेड़ हैं, तो पाँच को जब 11 से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका सही जवाब होगा पचपन, ऑप्शन नंबर दो सही जवाब है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे, साढ़े बारह परसेंट को किसी भिन्न के रूप में कैसे लिखेंगे, तो इसका वैल्यू होगा वन अपॉन एट, साढ़े बारह परसेंट इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, पच्चीस बट्टा दो बट्टा हंड्रेड करेंगे तो पच्चीस अट्ठे दो सौ हो जाएगा, तो इसका वैल्यू वन अपॉन एट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला प्रश्न है, एक नाविक धारा की दिशा में 22 किलोमीटर, मतलब क्या हो जाएगा आपको, ये बोट हो गया और ये वाटर का हो गया, कितना किलोमीटर, 22 किलोमीटर चलता है, और धारा के विपरीत दिशा में चलेगा 16 किलोमीटर, ठीक है। तो ये वाटर का कट गया, तो ये टू बोट का जो वैल्यू हो जाएगा कितना, अड़तीस, तो एक नाव की दिशा कितनी हो जाएगी, 19 हो जाएगी। और इसका जब हम वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे तो वाटर का जो स्पीड होगा वो थ्री किलोमीटर पर आवर होगा। इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर फोर होगा। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। एक छः मीटर ऊंचाई वाला झंडा एक मीनार के ऊपर लगता है।
एक मीनार है, ठीक है, उसके ऊपर ये झंडा लगेगा, ठीक है, और ये एक छाया बनाएगा कोण, इस कोण को हम थीटा बोल देंगे। और ये हमारा बेस हो गया जिसका वैल्यू कितना है two is to three, two is to three, और इसकी जो ऊंचाई है छः मीटर है, छः मीटर है। जब इसका हम टेन थीटा का वैल्यू निकालेंगे, क्योंकि लेंथ और बेस परपेंडिकुलर और बेस दे रखा है, तो टेन थीटा का वैल्यू हो जाएगा लंब बट्टा आधार होता है तो छः बट्टा दो रूट तीन होगा, ठीक है। तब इसका वैल्यू तीन अपॉन रूट थ्री हो जाएगा, थ्री अपॉन रूट थ्री, फिर इसको root three upon root three से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा आपको रूट थ्री हो जाएगा, इसका वैल्यू हो जाएगा sixty degree. Option number second सही जवाब है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे, सात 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 ये कितने बार है, पाँच बार, तो इसका मीन जब हम निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, सात प्लस सात प्लस सात प्लस सात बट्टा पाँच करेंगे तो ये वैल्यू सात आ जाएगा। जब इसका वेरिएंस निकालेंगे तो हो जाएगा पैंतीस बट्टा पाँच, तो सात वैल्यू आएगा। तो सारे के जो ऑब्जर्वेशन है वो सात ही आ रहा है, तो इसका वैल्यू सेकंड जीरो ऑप्शन सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, यदि सॉरी किसी देश ने किस देश ने कोविड नाइन्टीन के इलाज के लिए विश्व की पहली गोली लेगवेरियो, जिसका दूसरा नाम क्या है मोलेनुपिरविर, को मंजूरी दी है। ऑप्शंस है हमारे पास चीन, ब्रिटेन, भारत, क्यूबा। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा ब्रिटेन, ऑप्शन नंबर दो सही जवाब है, सॉरी ऑप्शन दो सही जवाब है। और ब्रिटेन के प्रधानमंत्री का क्या नाम है, तो बोरिस, बोरिस जॉनसन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, शिल्प और लोक कला श्रेणी के अंतर्गत यूनेस्को ने क्रिएटिव सिटी नेटवर्क 2021, UNESCO, UNESCO creative city network 2021 में भारत के किस शहर को शामिल किया गया है? ऑप्शन है हमारे पास जयपुर राजस्थान, फिर पणजी गोवा, लखनऊ उत्तर प्रदेश, फिर आता है आपको श्रीनगर जम्मू कश्मीर, या पांचवा ऑप्शन उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा जयपुर को इन्होंने अभी रिसेंट में शामिल किया है, ऑप्शन नंबर वन। किस एरिया में इसको शामिल किया है? तो क्राफ्ट और फोक आर्ट के क्षेत्र में। तो जयपुर इसका सही जवाब होगा। इससे पहले कुछ दिनों पहले ये जो क्रिएटिव सिटी नेटवर्क स्टार्ट किया गया था यूनेस्को के द्वारा, इसमें मुंबई को बॉलीवुड के लिए ऐड किया गया था और पाक कला के लिए हैदराबाद को। तो ये क्लियर हो गया। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, नवंबर 2021 में पहला खेलो इंडिया तीरंदाजी टूर्नामेंट का आयोजन किया गया था, ये कहाँ पर किया गया था? ऑप्शन हैं गुवाहाटी, भुवनेश्वर, सोनीपत, नई दिल्ली। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर थ्री, सोनीपत के अंदर खेलो इंडिया तीरंदाजी टूर्नामेंट का प्रारंभ किया गया था। और इसमें जो मशहूर खिलाड़ी हैं वो कौन है? तो दीपिका कुमारी, जो कि झारखंड से बिलोंग करती हैं। और ये इसमें सबसे टॉप पोजीशन पे इस टूर्नामेंट में कौन सा स्टेट रहा था? तो वो आपको हरियाणा टॉप पे रहा था। ठीक है, अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, भारत सरकार ने किस नौसेना स्टाफ का नया प्रमुख नियुक्त किया है? ऑप्शन है वी आर चौधरी, फिर आता है M A Ghormade, Karambir Singh, R Hari Kumar. पांचवा ऑप्शन उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो नौसेना के बारे में पूछ रहा तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा आर हरि कुमार अभी इंडियन नवाल चीफ हैं, नेवी चीफ हैं। और वहीं पे वी आर चौधरी जो कि एयरफोर्स के चीफ हैं, अभी एयरफोर्स के चीफ हैं। नेक्स्ट आता है आपको अभी जो डिफेंस ऑफ स्टाफ हैं कौन है? एम एम नरवाने। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, किस देश के सेना प्रमुख को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा भारतीय सेना के जनरल की मानद रैंक से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन है हमारे पास बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका, थाईलैंड। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा दूसरा ऑप्शन नेपाल। और इनके जो ये इनको जो जनरल रैंक का उपाधि मिला है ये इंडिया के अंदर ही एनडीए कंप्लीट करे थे। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। एक सौ दसवां नंबर प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसए का एक सौ एकवां सदस्य देश कौन है? इसका हेडक्वार्टर आपको गुरुग्राम के अंदर है और इसका जो एक सौ एकवां देश बना है अमेरिका बना है। ऑप्शन नंबर चार इसका सही जवाब है।
और इसके जो डीजी हैं अभी कौन है, तो ये इनका नाम है अजय, अजय माथुर, अजय माथुर। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2022। जलवायु प्रदर्शन परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? ऑप्शंस हैं नौवां, फिर दसवां, उन्नीसवां, इक्कीसवां। तो इसका जो सही जवाब होगा ये दसवां रैंक भारत को मिला है, ऑप्शन नंबर दो। और ये किसके द्वारा जारी किया जाता है रिपोर्ट? तो जर्मन वॉच के द्वारा ये रिपोर्ट जारी किया जाता है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला क्वेश्चन है sunrise over Ayodhya national nationhood in our times नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन है हमारे पास शिवशंकर मेनन, आकाश रानीशन, फिर सलमान खुर्शीद, जयराम रमेश। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा सलमान खुर्शीद, ऑप्शन नंबर तीन। और कुछ बुक को देख लेते हैं। जय रमा, जयराम रमेश के द्वारा लाइट ऑफ एशिया बुक लिखा गया है। लाइट ऑफ एशिया किसने लिखा है? जयराम रमेश ने। एग्जाम वॉरियर नरेंद्र मोदी के द्वारा और दलाई लामा ने एक बुक लिखी है जिसका नाम है the little book of encouragement. Next question को देखेंगे। नवंबर 2021 में किसे राज्यसभा का महासचिव नियुक्त किया गया था? ऑप्शन है हमारे पास पी पी के राम आचार्युलू, फिर आता है प्रमोद चंद्र मोदी, आलोक शर्मा, दिनेश गर्ग। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर दो, प्रमोद चंद्र मोदी। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है सीमा सड़क गठबंधन संगठन किस राज्य में विश्व की सबसे लंबी दुई लेन सड़क सुरंग शे, सेला सुरंग का निर्माण कर रहा है? ऑप्शन है हमारे पास हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो सेला सुरंग जो कि अरुणाचल के प्रदेश के अंदर बनाया जाएगा और ये कहाँ पे बनाया जाएगा? तो एक तमांग वैली है और ये इसकी जो टोटल लेंथ होगी 1.55 किलोमीटर। अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? पेमा खांडू। और यहाँ पे विधानसभा की टोटल जो सीट्स है वो कितनी है? 60। और यहाँ पे एक नमदाफा और मौलिंग नेशनल पार्क भी अवस्थित है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है वर्ष 2022 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन फ्रेमवर्क सम्मेलन में कोप 27 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? ऑप्शन है हमारे पास संयुक्त अरब अमीरात, दूसरा ऑप्शन है स्पेन, तीसरा ऑप्शन है पोलैंड, चौथा मिस्र, पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ये इजिप्ट के अंदर, जिसको हिंदी में मिस्र कहते हैं, ऑप्शन फोर सही जवाब है। वहीं पे कोप 26 का जो मीटिंग हुआ था कहाँ पे हुआ था?
ग्लासगो में हुआ था और पहली कोप फर्स्ट का जो मीटिंग हुआ था वो बर्लिन के अंदर हुआ था। ग्लासगो किसका शहर है? तो ये स्कॉटलैंड के अंदर एक शहर है। और इजिप्ट को नील नदी का वरदान भी कहा जाता है। इजिप्ट का जो कैपिटल है उसको कायरो बोलते हैं और वहाँ के करेंसी का नाम पौंड है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। 15 से 26 नवंबर 2021 तक भारत और किस देश के बीच सैन्य अभ्यास शक्ति 2021 का छठा संस्करण आयोजित किया गया था? ऑप्शन से हमारे पास जापान, श्रीलंका, इंडोनेशिया, फ्रांस। चौथा ऑप्शन जो इसका है फ्रांस, वो क्या हो जाएगा? सही जवाब होगा। वरुण गरुड़, ये भी फ्रांस के साथ ही एक्सरसाइज है, तो इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। कुछ और एक्सरसाइज को यहाँ पे देखेंगे। एक आया एक्स डेजर्ट नाइट, ठीक है, एक्स डेजर्ट नाइट, और ये किस देश के साथ हुआ था? ये भी आपको फ्रांस के साथ ही हुआ था। एक डेजर्ट फ्लैग नाम का एक्सरसाइज हुआ था और ये यूएई और इंडिया के साथ हुआ था। दस्तलिक, दस्तलिक एक्सरसाइज किसके साथ हुआ था? तो दस्तलिक एक्सरसाइज आपको इंडिया और इंडिया और उज्बेकिस्तान के बीच में होता है। फिर एक आता है पाबी एक्सरसाइज, जो कि एंटी टेररिज्म के खिलाफ एक्सरसाइज कंडक्ट किया गया था। किसके द्वारा? तो संघई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। ये क्लियर हो गया। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन से हमारे पास अतुल कारवाल, शीलवर्धन सिंह, पंकज कुमार सिंह, नारायण प्रधान। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो नारकोटिक कंट्रोल ब्यूरो के जो डीजी बने हैं उनका नाम है सत्यनारायण प्रधान। तो इसका जो ऑप्शन सही जवाब होगा चौथा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर चार सही जवाब है। और अतुल खारवाल, अतुल खारवाल कहाँ पे हैं? और इनको एनडीआरएफ का हेड बनाया गया है। वहीं पे शीलवर्धन सिंह जो कि सीआईएसएफ के हेड हैं। नेक्स्ट आएगा पंकज सिंह बीएसएफ के हेड हैं। ये क्लियर हो गया। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन दो देशों ने संसद मैत्री संघ को पुनर्जीवित किया? ऑप्शन है हमारे पास भारत और नेपाल, भारत और श्रीलंका, भारत और बांग्लादेश, भारत और रूस। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा संसद मैत्री संघ इंडिया और श्रीलंका के बीच में शुरू किया गया, ऑप्शन नंबर दो। श्रीलंका के अभी के राष्ट्रपति कौन है? मैत्रीपाला सिरिसेना। और इसका जो कैपिटल है जयवर्धनेपुरे कोट्टे, और यहाँ के करेंसी को रुपीज बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे।
अगला प्रश्न है, किस देश ने विश्व का पहला पृथ्वी विज्ञान उपग्रह गुआंगमू लॉन्च किया है? ऑप्शन है हमारे पास रशिया, कनाडा, चीन, इजराइल। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। इस प्रश्न का सही जवाब होगा चीन। चीन एक मार्स मिशन जारी किया था और उसका क्या नाम था? तियानवेन। तियानवेन ये चीन का मार्स मिशन है, मंगल ग्रह का। फिर आपको आता है उन्होंने एक लॉन्ग मार्च पाँच भी जारी किया था जो कि मालदीव्स के अंदर गिर गया था। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। तेरह नवंबर 2021 को किस राज्य ने केसर ए हिंद एक बटरफ्लाई है जिसको अपना स्टेट बर्ड घोषित किया है? ऑप्शन है हमारे पास असम, सिक्किम, गोवा, अरुणाचल प्रदेश। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा केसर ए हिंद अरुणाचल प्रदेश का एक स्टेट बटरफ्लाई हो गया, बर्ड हो गया। नेक्स्ट आता है आपको इसके अंदर और कुछ पॉइंट्स को हम यहाँ पे देखते हैं। एक केटली है, केटली जो कि फिश है और ये सिक्किम का स्टेट फिश घोषित किया गया है, सिक्किम का स्टेट फिश केटली। फिर आता है आपको हिम तेंदुआ, हिम तेंदुआ, हिम तेंदुआ ये कहाँ का स्टेट एनिमल है? तो ये आपको लद्दाख, लद्दाख का स्टेट एनिमल है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 का खिताब किसने जीता था? ऑप्शन है हमारे पास Australia, West Indies, Sri Lanka, England. पांचवा ऑप्शन उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया के अंदर एक रीफ है जिसका नाम है ग्रेट बैरियर रीफ और ये कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया था ये 2020 वर्ल्ड कप? तो ये यूएई के अंदर ऑर्गेनाइज किया गया था और इसके रनर अप कौन थे? तो न्यूजीलैंड। ठीक है, अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, where was India's first food safety museum inaugurated on November 15 2021? तो भारत का जो पहला खाद्य सुरक्षा संग्रहालय है वो कहाँ पे खुला है? ऑप्शन है हमारे पास तंजावुर तमिलनाडु, अजमेर राजस्थान, कोची केरला, पटना बिहार। अगला ऑप्शन है पांचवा उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का जो पहला ऑप्शन है तंजावुर तमिलनाडु के अंदर। अगले क्वेश्चन को देखेंगे।
16 नवंबर 2021 को किस राज्य में पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का उद्घाटन किया गया था? ऑप्शन है हमारे पास मध्य प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो ये उत्तर प्रदेश के अंदर इसका इनॉग्रेशन किया गया था, तो ऑप्शन नंबर फोर इसका सही जवाब होगा। और ये पूर्वांचल एक्सप्रेस कहाँ से कहाँ के बीच में है? तो लखनऊ और गाजीपुर के बीच में है। फिर एक गंगा एक्सप्रेसवे, गंगा एक्सप्रेसवे का भी उद्घाटन किया गया है। ये कहाँ से कहाँ के बीच में होगा? मेरठ से प्रयाग मीन्स अलाहा प्रयागराज के बीच में। और टोटल इसका जो लेंथ होगा पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर। और ये कहाँ पे इसका इनाग्रेशन किया गया है? तो ये शाहजहाँपुर के अंदर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, नवंबर 2021 में कलपथी रथ महोत्सव, कलपति रोठलस्वम किस राज्य में मनाया जाता है? ऑप्शन है हमारे पास असम, आंध्र प्रदेश, केरल, तेलंगाना। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर थ्री। और केरला के अंदर एक और फेस्टिवल होता है जिसका नाम है ओनम। फिर आता है क्लासिकल डांस जिसका जो कि केरल का है। एक तो मैंने पहले कुछ क्वेश्चन में बताया था। फिर दूसरा जो एक है मोहिनी, मोहिनी अट्टम और एक कथकली, तो ये केरला के अंदर होता है। और एक फेस्टिवल आपको शाबरीमाला मंदिर के अंदर होता है जो कि केरला के अंदर ही ये मंदिर है, मकर विल्लुकु फेस्टिवल। और एक और फेस्टिवल है जो कि कामाख्या मंदिर के अंदर होता है, अम्बु वलवी फेस्टिवल। ये क्लियर हो गया। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, नवंबर 2021 में भारत में घास संरक्षण केंद्र ग्रास कंजर्वेटरी का उद्घाटन कहाँ पे हुआ था? ऑप्शंस हैं बेंगलुरु, हैदराबाद, मुंबई, रानीखेत। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा रानीखेत। अब यहाँ पे ग्रासलैंड की बात आई, ग्रास की बात आई है तो कुछ ग्रासलैंड को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो एक ग्रासलैंड है आपको पंपास, ये कहाँ पे है? तो ये अर्जेंटीना के अंदर है। नेक्स्ट ग्रासलैंड आता है आपको लैनोश और ये वेनेजुएला के अंदर है। डाउन्स ग्रासलैंड कहाँ पे होता है? तो ये ऑस्ट्रेलिया के अंदर है। वहीं पे वेल्ड्स ग्रासलैंड साउथ अफ्रीका के अंदर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। My life आत्मकथा है। ऑप्शन है हमारे पास डॉक्टर ए पी जे कलाम की, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की, बिल क्लिंटन की आत्मकथा का नाम my life है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, स्वाधार योजना स्थापत्य कला के प्रतीक इमारतें को मजबूत करना, जीवन में कठिन परिस्थितियों को प्राप्त महिलाओं की सहायता करना, तकनीकी कुशलता प्राप्त व्यक्तियों को स्वरोजगार के अवसर प्राप्त कराना, समय से पूर्व कार्य करने में विलुप्त हुए कामगारों को प्रशिक्षण करवाना। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर दो, और ये जारी किया गया था यूपी गवर्नमेंट के द्वारा, मतलब स्वाधार योजना के अंतर्गत जीवन में कठिन परिस्थितियों को में जो प्राप्त महिलाएँ हैं उनकी सहायता करना है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे, गोकुल पुरस्कार योजना संबंधित है। ऑप्शन हैं घी उत्पादन से, दुग्ध उत्पादन से, पैरा उत्पादन से, गोमूत्र उत्पादन से। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। ये भी एक यूपी की योजना है और इसका भी सही जवाब ऑप्शन नंबर दो होगा। अगले क्वेश्चन को देखेंगे, निम्नलिखित राजा राज्यों में से किस एक में विश्व श्रेणी की फिल्म नगरी विकसित की जा रही है? ऑप्शन से हमारे पास आंध्र प्रदेश, गोवा, हरियाणा, कर्नाटक। पांचवा ऑप्शन इसका सही जवाब होगा, उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इसका जो होगा दो सिटी में ज़्यादा में हो रहा है। तो अगले क्वेश्चन को देखेंगे, वह योजना जो जम्मू एवं कश्मीर के निवासियों के हृदय एवं मन जीतने के उद्देश्य से चलाई गई थी नामांकित थी। ऑप्शन है operation Ekta, operation Shanti, operation Sadbhavna, operation Ujala. तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर थ्री। कुछ पुराने क्वेश्चंस हैं तो उसके लिए सॉरी। अगले क्वेश्चन को देखेंगे, विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन वन सोलह सितंबर को, फिर आता है इक्कीस अप्रैल को, पच्चीस दिसंबर को, फिर आता है आपको तेईस जनवरी को। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। अभी अभी रिसेंट में एक ऑपरेशन लाया गया था, उसको भी हम जिक्र करेंगे, ऑपरेशन गंगा, जिसके तहत यूक्रेन से जितने भी छात्र हैं भारत के उनको इंडिया लाया जाएगा। तो उस, उस ऑपरेशन का क्या नाम है? ऑपरेशन गंगा। ऑपरेशन गंगा। और इस प्रश्न का सही जवाब होगा सोलह सितंबर। ओजोन डे का इस बार का जो 2021 का थीम क्या था, तो उसका थीम था Montreal protocol keeping us keeping us our food our food and vaccines cool. ठीक है, अगले क्वेश्चन को देखेंगे। बिहार में गया में किसान आंदोलन को निम्न में से किसने जागृत किया था? ऑप्शन है हमारे पास रामानंद मिश्र, जदुनंदन मिश्र, मन्नू गोंड, चिट्टू पांडे। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा जदुनंदन मिश्र, ऑप्शन नंबर दो।
अगले क्वेश्चन को देखेंगे। बिहार में 1928 में सर्वदलीय सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की, जिसमें बिहार में साइमन कमीशन का पूर्ण बहिष्कार का निर्णय लिया गया था? ऑप्शन है हमारे पास राजेंद्र प्रसाद, मजरूल हक, सर अली इमाम, चौथा ऑप्शन है सैयद हसन इमाम, पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इसका जो सही जवाब होगा option number three, sir Ali Imam के द्वारा 1928 में जो आया गया था, लाया गया था बिहार के अंदर साइमन कमीशन, उसका बहिष्कार करना था। और इसके चेयरमैन भी कौन थे? सर अली इमाम ही थे। और एक आया था आपको लीडर्स मैनिफेस्टो एक जनवरी 1927 को साइन किया गया था साइमन कमीशन की निंदा के लिए, और उसका विरोध बिहार के किस नेता ने किया था? तो उसके जो नाम है वो कौन है? मजरूल हक, मजरूल हक। फिर आता है छः दिसंबर, छः दिसंबर 1928 को बिहार प्रांतीय सम्मेलन का मीटिंग हुआ था। कहाँ पे? पटना के अंदर, साइमन कमीशन के आने से पहले। और इसके अध्यक्ष कौन बनाए गए थे? तो अनुग्रह नारायण सिंह। ठीक है। फिर आता है आपको राजनीतिक पीड़ित दिवस 10 अगस्त उन्नीस सौ उनतीस को मनाया जाता है। नेक्स्ट आया साइमन कमीशन पटना कब आया था, ये भी क्वेश्चन पूछता है। तो साइमन कमीशन पटना आया था आपको बारह बारह दिसंबर को 1928 के अंदर, 12 दिसंबर 1928 को साइमन कमीशन पटना आया था। ये क्वेश्चन भी हो गया। एक और क्वेश्चन को देखते हैं, बिहार में साइमन कमीशन के बहिष्कार के संयोजक कौन थे? तो उनका जो नाम था देवकी नंदन, देवकी नंदन जी। ठीक है, ये हो गया। एक और क्वेश्चन देख लेते हैं आखिरी। बिहार प्रांतीय सम्मेलन का 28वां सम्मेलन कहाँ पे हुआ था? तो ये आपको मुंगेर के अंदर हुआ था। ये कुछ बिहार से रिलेटेड कुछ सम्मेलन थे जिसके महत्वपूर्ण प्रश्न थे, उनको मैंने यहाँ पे देख लिया। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, बिहार में नमक सत्याग्रह सर्वप्रथम कहाँ से शुरू हुआ था? तो ये आपको मैंने पिछले वीडियोस में भी कराए थे। ये आपको शुरू हुआ था सोलह अप्रैल को, और कहाँ से? तो चंपारण और सारण से। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीसवां प्रश्न है, बिहार में नमक आंदोलन के नेता और उनके उनके संबंधित क्षेत्रों को सुमेलित करना है यहाँ पे। तो जगत नारायण लाल, और इस सारे पॉइंट को एक लिख लेंगे, ये दो हो गया, ये तीन हो गया, ये चार हो गया। तो चलिए पहला देखते हैं, जगत नारायण लाल, इनका कहाँ से रिलेशन था? तो ये आपको पटना से रिलेटेड थे, तो ए का दो हो जाएगा। ए का दो कितने कित, किस किस में है? तो बस दूसरे वाले ऑप्शन में है, बाकी सारे गलत हो जाएंगे। दूसरा ऑप्शन इसका सही होगा। श्री कृष्ण सिंह मुजफ्फरपुर से बिलोंग कर रहे थे। वहीं पे सत्यनारायण सिंह दरभंगा से। और नेक्स्ट आता है आपको राम, नहीं सॉरी, श्री कृष्ण सिंह आपको मुंगेर से बिलोंग करते थे और ये रामदयालु सिंह मुजफ्फरपुर से थे। तो ये क्लियर हो गया। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान फुलेना प्रसाद श्रीवास्तव की मृत्यु झंडा फहराने के क्रम में पुलिस की गोली मारने से हुई थी। कहाँ पे? तो ऑप्शन है पटना, छपरा, सिवान। तो ये सिवान के अंदर एक थाना था जहाँ पे वो झंडा फहराने जा रहे थे और उस थाना का नाम था महाराजगंज। महाराजगंज जो कि सिवान के अंदर एक जगह है, वहीं पे उनकी गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की बहन का क्या नाम था? तो राजेंद्र प्रसाद को उन्नीस सौ बासठ में भारत रत्न मिला था। भारत के पहले व्यक्ति हैं जिनको, पहले और आखिरी व्यक्ति हैं जिनको देश रत्न की उपाधि मिली थी और ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के परमानेंट चेयरमैन भी थे और इनकी बहन का नाम था भगवती देवी। ऑप्शन नंबर चार सही जवाब है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। आज़ाद दास्ता का गठन हुआ था। ऑप्शन से हमारे पास अंग्रेजों की हत्या करने के लिए, तोड़फोड़ की कार्रवाई करने के लिए, युद्ध कार्यों में सरकार को बाधाएं पहुंचाने के लिए, ये स्थानीय सरकारों का गठन करने के लिए। तो मोर देन वन इसका सही जवाब होगा। और ये किसके द्वारा एस्टेब्लिश किया गया था? तो ये आपको जयप्रकाश नारायण के द्वारा। कब किया गया था? तो क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान ये शुरू किया गया था। किस क्षेत्र में? तो नेपाल के तराई क्षेत्र में। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, भारत छोड़ो आंदोलन में बिहार में कौन सा दल सक्रिय था? ऑप्शन है हमारे पास रामदयालु दल, सियाराम दल, जयप्रकाश दल, राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र दल। तो इसका जो ऑप्शन नंबर दो है ये सही है। भारत छोड़ो आंदोलन जो बिहार में हुआ था उसके कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को यहाँ पे देखेंगे। सबसे पहला तो ये आज़ाद दास्ता जो कि राजेंद्र प्रसाद के द्वारा शुरू किया गया था और इसके निर्देशक थे बाबू श्याम सुंदर प्रसाद। फिर आया आपको बिहार प्रांतीय आज़ाद दास्ता और जिसका नेतृत्व किया था सूरज नारायण सिंह। फिर आते हैं आपको सियाराम दल एक आया था जो कि बिहार में गुप्त क्रांतिकारी आंदोलन का नेतृत्व किया था ये दल, और इसकी चार मुख्य बातें थी। चार मुख्य बातें में आपको धन संचय, शस्त्र संचय, शास्त्र चलाने का प्रशिक्षण था, सरकार का प्रतिरोध करना था। तो इस प्रश्न का सही जवाब जो है सियाराम दल हो जाएगा। फिर एक आया था उसी वक्त में आज़ादी से लड़ाई के टाइम में तारापुर में गोलीकांड हुआ था, लगभग साठ क्रांतिकारियों की हत्या की गई थी। और ये कब हुई थी? तो पंद्रह फरवरी उन्नीस सौ बत्तीस को। तो इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर दो है। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। बिहार के लिए गठित आज़ाद परिषद के संयोजक थे। तो अभी अभी हमने बताया था कौन थे, तो सूरज नारायण सिंह आज़ाद दस्ता के संयोजक या निर्देशक जिसको कहेंगे। तो ये कौन थे? सूरज नारायण सिंह। इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर वन। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, बिहार में फॉरवर्ड ब्लॉक के नेता थे। ऑप्शन से हमारे पास श्री बद्रीनाथ वर्मा, फिर आता है आपको doctor Syed Mahmood Sheelvadra Yaji, option number third इसका सही जवाब होगा। फॉरवर्ड ब्लॉक कब स्टार्ट किया गया था? ये सुभाष चंद्र बोस के द्वारा स्टार्ट किया गया था आपको तीन मई, तीन मई उन्नीस सौ उनतालीस को। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, मुस्लिम लीग के प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस की घोषणा के बाद बिहार में पूर्ण हड़ताल हुई थी। ऑप्शन है हमारे पास पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ छियालीस को, सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियालीस को, सत्रह अगस्त छियालीस को, बीस अगस्त उन्नीस सौ छियालीस को। पांचवा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं, और प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियालीस को हुआ था। ऑप्शन नंबर दो सही जवाब है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, बिहार का न्यूनतम साक्षरता वाला जिला। इसको मैंने पिछले क्लास में भी डिस्कस किया था। इसका जो सही जवाब होगा पूर्णिया। वहीं पे सबसे ज़्यादा जो साक्षरता लिटरेसी रेट है वो किसके अंदर है? तो वो आपको रोहतास जिला के अंदर है, सत्तर प्रतिशत से ज़्यादा इसका रेशियो है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, नालंदा विश्वविद्यालय के आचार्य थे तो शीलभद्र जिस जी इसके मुख्य आचार्य थे, और विष्णुगुप्त तो यहाँ के नहीं थे, तक्षशिला के थे, वीरभद्र भी थे, शीलभद्र भी थे। मोर देन वन इसका राइट आंसर होगा। वहाँ के और जो आचार्य थे उनके नाम को हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। और ये नालंदा विश्वविद्यालय कुमार गुप्त के द्वारा बनाया गया था। <clears throat> और प्राचार्य का जो डिफ्रेंशिएशन था वो लगभग तीन पार्ट में किया गया था। सबसे जो मेन हुआ करते थे वो आपको कौन थे? शीलभद्र। फिर आता एक धर्मपाल, जिन्होंने बाद में आ, किस विश्वविद्यालय की स्थापना करी थी? नालंदा, विक्रमशिला विहार की स्थापना, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की भी स्थापना की थी। फिर चंद्रपाल आ गए, फिर गुणमती और एक आर अथर्मती थे, वो भी इसके शिक्षक हुआ करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, प्राचीन बिहार के मिथिला से संबंधित थे गौतम ऋषि, जिनकी बीबी को श्राप मिला था वो मिथिला से थे। याज्ञवल्क्य जनक के दरबार में थे, तो इसका जो राइट आंसर होगा मोर देन वन ऑप्शन सही जवाब है, ऑप्शन नंबर पाँच। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, भोजपुरी की जनकवि किसे कहा जाता है? तो भिखारी ठाकुर को भोजपुरी का शेक्सपियर के नाम से जाना जाता है, ऑप्शन नंबर दो। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय गोकुल मिशन के तहत बिहार के किस स्थान पर हिमित वीर्य केंद्र की स्थापना ये राधा मोहन सिंह के द्वारा किया गया था और ये पूर्णिया के अंदर किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। पटना कलम की प्रथम महत्वपूर्ण चित्रकार थे। ऑप्शन हैं सेवक राम, मेवालाल, शिवदयाल लाल, मंसूर। तो इसका राइट आंसर होगा सेवक राम। पटना कलम का जो स्टार्टअप हुआ था वो कब हुआ था? लगभग सत्रह सौ साठ, मुगल से पहले सत्रह सौ साठ से लेकर, और इसका जो सबसे लास्ट वाला पार्ट था उन्नीस सौ सैंतालीस तक तो ये फेमस रहा था, और उन्नीस सौ के बाद ये विलुप्त हो गया था। पटना के अंदर एक चित्रकला का शैली था और इसके जो अंतिम चित्रकार थे ईश्वरी प्रसाद वर्मा जी थे। वहीं पे पहले जो चित्रकार इसके हुआ करते थे Sevak Ram. Option number A सही जवाब है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। पटना कलम चित्रकला शैली संबंधित है पूर्ववर्ती मुगल काल, अभी ही हमने बताया था पिछले क्वेश्चन में। ऑप्शन नंबर वन इसके सही जवाब है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। अगला प्रश्न है, मधुबनी चित्रकला के संबंध में कौन सा कथन सही है? ऑप्शन है हमारे पास, यह लोक कला है, एकदम सही बात है। इसमें महिलाओं की ही पूर्ण भूमिका है, ये भी सही है। यह चित्र दो प्रकार के होते हैं, भित्ति चित्र, अरिपन सही है। बउआ देवी प्रसिद्ध चित्रकार है, ये भी सही है। और अभी अभी 2021 में पद्मश्री अवार्ड मिला है इसी चित्रकला के लिए। किनको मिला है? तो उनको, उनका नाम है दुलारी देवी। दुलारी देवी को ये अवार्ड मिला है। और मधुबनी पेंटिंग को ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग भी मिला है, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? चेन्नई के अंदर है। पद्मश्री अवार्ड के बेनिफिट क्या क्या हैं, आज मैं आपको ये बताता हूँ। तो पद्मश्री अवार्ड में जितने भी फर्स्ट क्लास के टिकट है फ्लाइट के अंदर, वो आपको फ्री प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है। फिर आपको आता है free first class train journey के लिए, कहीं भी ट्रेन से यात्रा करोगे पूरे भारतवर्ष में फर्स्ट क्लास का जो टिकट होगा वो फ्री में प्रोवाइड होगा। फिर आता है पेंशन, पेंशन मिलेगा आपको कितना, तो आपके टाइम पीरियड में जो प्रधानमंत्री की सैलरी होगी उसकी पच-, पचास प्रतिशत पेंशन आपको दिया जाएगा। तो ये सारे बेनिफिट्स हैं किसके, तो पद्मश्री अवार्ड के। तो कोशिश कीजिए कि आपको भी मिल जाए। तो आशा करते हैं कि आपको आज का जो मेरा ये टेस्ट सीरीज़ का पेपर है काफ़ी पसंद आया होगा। इसको मैंने दो पार्ट में किया था, अभी मेरे जॉब के वजह से मुझे टाइम नहीं मिल रही है, बट अब से मैं कंटिन्यू करूँगा और जब तक आपके बीपीएससी के पेपर होंगे उसको अच्छे तरीके से और अच्छे कंटेंट, कंटेंट के साथ मैं आपके सामने ऐसे ही क्लास लाता रहूँगा। पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और कोई भी दिक्कत है तो कमेंट करके ज़रूर से बताइए। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है जाके सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आ रहा है अपने दोस्तों को भी बताइए और शेयर कर दीजिए उनसे, उनको भी बोलिए देखने के लिए। चलिए मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। धन्यवाद।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.